अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to food with Nimra channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। आज आप लोगों के लिए cake decorating की एक और वीडियो लेकर आई हूँ। आज आइस केक की वीडियो शेयर करूँगी। उसके लिए मैंने स्पंज लिया है, चॉकलेट स्पंज लिया है थ्री पाउंड का। और अगर आप चाहते हैं कि एक इसकी कंप्लीट वीडियो हो तो मुझे जल्दी से कमेंट कीजिए। वन कप वाटर लिया है, कॉफ़ी वाला मग लिया है, उसमें मैंने पानी डाला है और तीन खाने की चम्मच चीनी डाल के अच्छी तरीके से इसको डिज़ोल्व कर लिया है। ये हमारा शुगर सिरप रेडी हो चुका है। अगर आप शुगर सिरप ना लेना चाहें तो आप इसकी जगह दूध भी ले सकते हैं। 300 ग्राम के करीब क्रीम ली है, विप्ड क्रीम। पहले मैंने क्रीम को मेजर कर लिया था 300 ग्राम्स, फिर बीट किया है और ये बहुत ही अच्छी रहती है। अगर आप चाहते हैं कि इसकी भी एक कंप्लीट वीडियो हो तो जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए ताकि मैं आप लोगों के लिए इनकी डिटेल वीडियो लेकर आऊँ।
अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो यूट्यूब पर सर्च करें Food with Nimra, स्पेलिंग बिल्कुल ठीक लिखिएगा। और ये प्रोसेस उन लोगों के लिए है जिनको चैनल सब्सक्राइब करना नहीं आता। Food with Nimra पे क्लिक करें, सब्सक्राइब के बटन को दबाएं, बेल आइकन के बटन को दबा के ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक कर दें। इससे मेरे न्यू रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती
फिर मैंने केक को कट कर लिया है एक स्लाइस के अंदर। नाइफ़ को आपने सीधा रखना है और इस तरह से आपने कट कर लेना है केक को। आप देख सकते हैं ये हमारे पास दो लेयर्स निकल चुकी हैं। आप इसको तीन लेयर्स में भी कर सकते हैं। फिर मैंने केक बोर्ड के ऊपर अपना केक का स्लाइस रखा है और शुगर सिरप अच्छी तरीके से सोक करेंगे क्योंकि ये आइस केक है। बटर केक के अंदर सोक नहीं करते हैं हम केक को, लेकिन आइस केक के अंदर हम इसको सोक करते हैं। अच्छी तरीके से आपने सोक करना है, बिल्कुल किनारों पर भी करिएगा। फिर थोड़ी सी आपने क्रीम लेनी है और इसको अच्छी तरीके से स्प्रेड कर देना है। जितना आपका दिल चाहे आप उतनी क्रीम लगा सकते हैं, कम ज़्यादा वो आप पे डिपेंड करता है। फिर आपने अंदर इसकी फिलिंग भी कर सकते हैं, चॉकलेट सॉस की कर दीजिए या चॉकलेट चिप की, लेकिन मैंने कुछ नहीं करी है। फिर इसके बाद दूसरा केक का स्लाइस रखना है और उसके ऊपर भी आपने शुगर सिरप सोक करना है अच्छी तरीके से, आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद मैं केक को बिल्कुल अच्छी तरीके से अंदर प्रेस कर रही हूँ ताकि ये लेवल में हो जाए, आप देख सकते हैं। और फिर टर्न टेबल के ऊपर आपने केक रखना है और क्रम कोटिंग करनी है आपने क्रीम से। थोड़ी थोड़ी क्रीम लेनी है और केक की वॉल पे लगानी है। ये क्रम कोटिंग फर्स्ट लेयर है इसकी, ताकि जितने भी केक के क्रम्स होंगे वो सब इसके अंदर लॉक हो जाएंगे, ये आप देख सकते हैं। अब इसके बाद इसका केक प्लास्टर करेंगे तो थोड़ी ज़्यादा क्रीम लेंगे कि हमारा केक अच्छी तरीके से कवर हो जाए, कि हमारा केक बिल्कुल भी ना दिखे। और एक हाथ से आप टर्न टेबल को मूव करते रहें।
आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लग रही होगी, तो जल्दी से लाइक कीजिए। फिर थोड़ी ज़्यादा आपने क्रीम लेनी है और इसको अच्छी तरीके से आपने इस तरह से फैला देना है, स्प्रेड करना है। इस पर भी आपने ज़्यादा ज़्यादा क्रीम लगानी है कि हमारा केक जो है अच्छी तरीके से कवर हो जाए। और आप जल्दी से वीडियो में कमेंट कर दीजिए अगर आप इसकी डिटेल वीडियो चाहते हैं कि केक की भी दूँ, क्रीम की भी दूँ, तो जल्दी से आप मुझे रेसिपी में कमेंट कीजिए ताकि मैं आपके साथ इसकी भी शेयर करूँ रेसिपी। फिर मैंने एक स्क्रैपर लिया है और केक की वॉल्स पर हम स्क्रैप करेंगे अच्छी तरीके से, बिल्कुल नीट एंड क्लीन करेंगे। और हम टर्न टेबल को मूव कर रहे हैं एक हाथ से। ये आप देख सकते हैं जितनी भी एक्सेस क्रीम थी वो सब रिमूव हो चुकी है। अब हम ऊपर वाला हिस्सा भी अच्छी तरीके से क्लीन करेंगे। आप देख सकते हैं एक साइड मैंने क्लीन कर ली है। स्क्रैपर की मदद से ही आपने पूरे केक को नीट एंड क्लीन कर लेना है। अच्छी तरीके से एजेस इसके क्लियर कर लीजिए। आप चाहें तो नाइफ़ की मदद से भी कर सकते हैं। या आप देख सकते हैं एंड में मैं एक दफ़ा नाइफ़ को फेर रही हूँ ताकि जो भी स्क्रैपर के निशान वगैरह होंगे वो बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, फिर इसके बाद हमारी आधी क्रीम बच चुकी है तो इसके अंदर हम कलर ऐड करेंगे। डार्क पिंक कलर ऐड किया है हस्ब ज़रूरत, जितना भी आपको कलर पसंद हो आप ऐड कर सकते हैं। आप कोई और कलर भी ऐड कर सकते हैं। हम इसकी फ्रॉस्टिंग करेंगे, डिज़ाइनिंग करेंगे केक के ऊपर। अब आपने केक के ऊपर एक फ्रॉक सा डिज़ाइन ड्रॉ कर लेना है टूथपिक की मदद से। ये आप देख सकते हैं। और मैंने ऊपर से भी इसका फ्रॉक का डिज़ाइन दे दिया है। फिर आपने पाइपिंग बैग के अंदर अपनी क्रीम को पोर करना है और उसके अंदर मैंने एक नोज़ल लगाया है, स्टार नोज़ल, और छोटे-छोटे स्टार्स मैं निकाल रही हूँ। ये आप देख सकते हैं। ड्रॉप करेंगे हम छोटे-छोटे स्टार्स को और बहुत ही खूबसूरत बनता है। आप इसको घर में ज़रूर ट्राई करें इस केक को और मुझे फीडबैक देना ना भूलें। instagram पर आप मुझे अपनी पिक्चर टैग कर सकते हैं। फिर मैंने वही क्रीम की पाइपिंग बनाई है, लेकिन इसको मैंने सिंपल पाइपिंग किया है और इसकी हम आउटलाइन करेंगे फ्रॉक के ऊपर वाले हिस्से पर और इसके अंदर इसी क्रीम से फिलअप करेंगे। आप देख सकते हैं कितना ही प्यारा ये लग रहा है। अभी आप इसका ओवरऑल लुक भी देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कंप्लीट वीडियो हो तो जल्दी जल्दी मुझे कमेंट कीजिए और मुझे बताइए। और ये शुगर बॉल्स हैं सिल्वर, तो हम ये थोड़े बहुत इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे। इससे बहुत ही अच्छा लग रहा है केक। और ये Homemade चॉकलेट्स मैंने बनाई हैं। अगर आप चाहते हैं इसकी भी मैं वीडियो आपके साथ शेयर करूं तो जल्दी से मुझे बताइए ताकि मैं ये भी शेयर करूं। और ये डिज़ाइनिंग के लिए हमने रख दी है। instagram का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप मुझे वहाँ पे पिक्चर टैग कीजिए कि आप लोगों ने क्या-क्या इसके अंदर वेरिएशंस की हैं। आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। और इस तरह की रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।